पान्चाल नरेश अकस्मात स्वयमवर परंत वासुदेव इतनी शीगरता से इतना बड़ा प्रबंद कैसे हो पाएगा आप उसकी चिंता ना करें पान्चाल नरेश युग की धारा को जो परिवर्तित करने आई है उसका स्वयमवर भी युग का सबसे विशाल स्वयमवर होगा जो वसुधा का इतिहास बडलने आई है उसका स्वयमवर का उत्तरदाइत स्वयम वासुदेव समालेगा ये श्रिष्टी का सबसे अधिक स्मरन किया जाने वाला स्वयमवर होगा पान्चाल नरेश तो आपको श्रिष्टी के सभी योधाओं को आमंत्रित करना ही होगा उनमें मित्र भी होंगे और शत्रु भी होंगे मित्रों का स्वागत आप करेंगी पान्चाल नरेश प्रश्न ये उड़ता है कि संसार के सर्वष्रेश्ट योद्धाव में से हमारी पुत्री ज्रॉपती के लिए सर्वष्रेश्वर का चुनाव कैसे होगा? सर्वष्रेश्वर का चुनाव तो परिक्षा से ही हो सकता है पांचाल नरेश जिस याग सेने को पाने के लिए आपने इतना परिश्रम किया उससे विवाह करने के लिए उतना ही उचा मान डंड होगा द्रॉपती को वही पा सकेगा जो एक असंभव दिखने वाले लक्ष को साथ सके और वो असंभव लक्ष क्या होगा वासुदे? वो लक्ष ना कथा में किसीने सुना होगा ना स्वप्न में किसीने देखा होगा ना कलपना में किसीने सोचा होगा युक के सबसे स्मर्णिय स्वेंवर का निमंत्रन भी सबसे विलक्षन होगा ये निमंत्रन नहीं चेतावनी होगा कि अगनी सुताह याग किसेनी से विवाह करने के इच्छा वही रखें जिनमें अगनी की ज्वालाओं से खेलने का साहस है सबसे आवश्चिक बात हस्तिनापुर को ये निमंत्रन भिजवाना मत भूलेगा पांचाल की ओर से आपके लिए युवराज इसमें क्या हो सकता है अब दुर्योधन हस्तिनापुर के युवराज के समक्ष इतना बड़ा दुस्साहस ये दुस्साहस नहीं है गांधाराज, ये संदेश है संदेश? कैसा संदेश? वीरो का आपूशन है धीर मनुष ही वो पा सकता है जिसका वो अधिकारी है ये स्वयमवर इस युग का सबसे बड़ा स्वयमवर होगा चुकि संसार का सबसे बड़ा और सच्चा युद्धा है पांचाल राज की कन्या का वरन करने का सवभाग्य प्राप्त कर सकेगा परन्तु स्मारन रहे ये स्वयमवर एक अगनी परिक्षा सिद्ध होगा वो अगनी जो पवित्र को अधिक पवित्र करती है और आपवित्र का नाश करती है निमंत्रण आया है मामा श्री जाना होगा परन्तु अकेले नहीं क्यों आपको मेरे बल पर श्वास नहीं है मामा श्री हाँ है परन्तु उसकी माया पर नहीं इस संसार में एक वो ही है जिसको लेकर मैं सदैव चिंतित रहता हम और वो इस वयंवर में अवश्य आएगा कौन बताईए मामा श्री वासुदेव कृष्ण वासुदेव कृष्ण हाँ वासुदेव कृष्ण वो वो कब कहां क्या कर जाए पुछ का नहीं जा सकता हुँद महा राजनितिग्यों में माराजनितिग्य कूट नीती में महा कूट नितिग्य य१ाउं में महा य१ा और छलिया वें महा छलिया है वो तुम तो जानते ही, महाबली जरासंद को कैसे नचाया है उसने आज तक? आँ ममस्री उसकी काट तो मेरे पासों के पास भी नहीं वो तुम्हारे साथ कोई खेल न कर बैठे इसलिए तुम अकेले नहीं जाओगे, न? और हाँ, पांचाल अब मित्र नहीं, शत्रूराज है और तुम तुम तुरुपत के शत्रूराज के यूराज फिर क्या किया जाए ममाश्री इस समय तुम्हें अपने धनुर्धारी मित्र की सबसे अधिक आवश्यक्ता है अर्थ, अर्थाथ, करंड की मैं तुम से और राजवंच के सभी कुछ चक्र और चेश्टा हूँ से अबना बंदन तोडता हूँ आज के पश्चा हमारा कोई संबन नहीं मैं सदा के लिए तुमारा साथ छोड़कर जा रहा हूँ आएगा, अवश्या आएगा सच्मा मश्री हाँ मेरी एक चाल से करंड तुम से दूर हुआ अब मेरी ही एक चाल से वो वापस भी आएगा यदी यदी मेरी बात मानोगे तो तो ना केवल तर्ड वापस आएगा बल्कि तुमारा त्याग करके कभी नहीं जाएगा घंड को वापस अपने जीवन में लाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं मा मश्री कुछ भी कुछ भी इन यह सिर्गान ती तो सिर्थर वे आख इन इन यह त क्लिक केवाँ तो दोसित वोगए मैंна ऱ्यार है कि खावए यडतेर कीज जात से एफ है ऑम region कि खा यह बोगड़ कर दष्गार मुगार सान करता है अजबल हुआ, उस समय ना तुम्हारी रक्षा कर पाया था, और इस समय ना कुन्ती मा की। वर्यवर्दन का सुपने देखने बाला, अन्याय का प्रतिकार करने का पचन देने वाला ये करन, नियाती की कसोटी परासपर होग है। परिवर्दन लान। अन्याय का प्रतिकार करपाना यदि इतना सरल होता है। कोई भी कर लेता है। उसके लिए राधे को इतना परिश्रम करने की, इतना कश्थ सहने की कोई आवशक करने की। आप नियती की कसोटी पर असफल तब होंगे, जब परिवर्दन का अपना स्वपना छोड़ दे। राजकुमार दुर्योधन का साथ खोड़कर, कहीं आप परिवर्दन के अपने लक्ष से दूर तो नहीं जा रहे। मैंने दुर्योधन का साथ छोड़ा, क्योंकि नीती की स्थाबना अनीती का साथ देकर नहीं कर सकते मैं जन पर कर्म की श्रेष्ठा सित करना चाहता हूँ और वो अनुचित कर्म के साथ नहीं हो सकती यदि अंका मुकुट प्याग दिया तो आपके दायत वका क्या हो मैंने मुकुट को छोड़ा है अपना दायत्व नहीं परिवर्तन के लिए मेरा संखर्ष सदा रहेगा तो अंग हो या भुगतग्राम क्या अंतर पड़ता है जब आपके प्रयास के लिए अंग या भुगतग्राम में अंतर नहीं है तो हस्तिनापूर क्यों नहीं आप ही कहते थे ना कि परिवर्तन सोच से प्रारम होता है और जिस राजकुमार दुर्योधन ने आपकी सोच का साथ किया शकुमार दुर्योधन आपके मित्र है यदि आप उनके साथ रहे तो कदाचित उन्हें अनुचित मार्ग पर जाने से रोपद दुर्योधन का साथ छोड़ना उचित प्रतिक्रिया हो सकती परन्तु क्या ये उचित हल है मैंने दुर्योधन का नहीं उसके कर्मों का उसके निर्ने का साथ छोड़ा है वेक योधा मित्र के लिए मैं संसार में किसी के भी विरुद खड़ा हो सकता परन्तु शड़ियंत कारी के लिए नहीं कभी नहीं यदि दुर्योधन अचित मार्ग पर अंगराश जिवराश दुर्योधन ने अपने आपको कक्ष में बंद कर लिया है और कक्ष में अगनी लगा दी है शेगरी चलिए अनुज दुर्योधन मेरे पुत्र ये कैसा हट है पुत्र दुर्योधन बहार आजाओ दुर्योधन पिच्छा किये पुत्र पुत्र ये क्या किया तुमने शोयम अगनीकान क्यू किया एक अगनीकान था पहले किया था परंदूस ने मेरे शत्रों के साथ साथ मेरे परमित्र को भी मज से चेन लिया और अब ये अगनीकान है मेरे अश्यत आपकी अगनीकान अथी उत्तम जैसा में ने कहा ऐसा ही कर रहे हो भाराओ भाराओ नहीं तुम्हे उपचार की आवशकता है मेरा उपचार केवल मेरा मित्र है मेरा धारन तुम्हारी शमा मुझे शमा कर थो मित्र मैं वज़न देता कभी आज के बाद अपने मित्रदा को लग्जित नहीं होने दूँगा मैं उद्ष्टिर की उवराज बनने के बश्चात मैं सौयम पर से बश को बढ़ा था और इसलिए मैं मामाशी के देकावे में आ गया अब इन बातों का कोई लाग नहीं अरुच से निकलावा बाड लोट कर नहीं आता बाहराव रंदू मैं कैसे योद्धा को अविश्य जानता हूं जिसमें अपना पान वापिस लाने की शम्ता है और वो तुम हो मित्र तुम हो वो नेरी बात मनो आग बढ़ रही है बाहराओ नहीं मैं थक बाहर होगा जब तुम्हारी शमा पालोंगा परना इसी अगरी में पास पहुचाँगा तुम्हें दो प्रिड़ा उठाया है ना मित्र परिवर्तन का तुम्हे एक अफसर तो दो ताकि मैं ये सिद कर पाऊ मेरा मन भी परिवर्तित हो गया है भार आओ कहो मित्र ये तुमने मुझे शमा किया कहो मित्र ये तुमने मुझे शमा किया ठीक है मैंने तुम्हे शमा किया अब ता हाथ दो पज़े हाथ दो पस हो गया पस हो गया मेरे होने वाले संपराट अब बाहर आजाओ ये हमारे योजना का भाग नहीं था पस हो गया भी नहीं अगनी बढ़ रही है तुम्हारा अंध हो जाएगा मेरे होने वाले संपराट पाहरा जाओ ये योजना अस्थ हो जाएग बस मेरी मित्रताप के किसी व्योजना का भाग है भी नहीं मामाशनी ये एक भाश्चताप है मित्र का भाश्चताप एक जिसने अपने मित्र को फेस पोचाई है मैंने मैंने बहुत से पाप की है परंतु उनका मूल्य मैं तुम्हें खोकर नहीं चुखाना चाता बोलो कर तुम मेरे साथ हो हाँ केवल हाँ नहीं मजे बचन दो के हर परिस्थिती में तुम मेरा साथ दो के मैं बचन देता सोकन रखाऊ अपने अनुचकी कि तुम मुझे कभी अगेला नही जोड़ो के मैं शॉन की सोकन दिखाता कि मैं अपने मित्र को अगेला नहीं छोड़ूँगा अब अपना हाथ आगे बढ़ाओ मित्र हाथ आगे बढ़ाओ हाँ मित्र कि माड़्या कि मैं घृऑ्योग सुए आगे बढ़ाओ कि पीदा जख वेंगे लूजए जा उनकी ने लूजए दो टूर ने लूए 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 मित्र, एक वचन तुम्हें मुझे दिया, और अब एक वचन मैं तुम्हें देता हूँ आज के बाद कभे कोई कुछ अगर ने रचूंगा, कभे कोई ऐसा कर्म नहीं करूंगा, जो तुम्हारी द्रिष्टी में अनुचितो, तब तक नहीं, जब तक कोई मुझे उपसाएगा नहीं, मैं वचन देता हूँ जब एक अचले लाग कोई एक पर के उपसाएग्ज देता नहीं, जब एक वाक वार समय करूंगा इंड पार वार मैं अनुचितो, जो खना। कर दो कर दो